आज मैं आपको आंवले का अचार बनाना बताऊँगी, जो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो आइए देख लेते हैं इसको बनने में लगने वाली सामग्रियों। मैंने सबसे पहले आंवलों को बॉईल कर लिया था और इसे एक प्लेट में निकाल लिया है।
मैं इसे हाथों की हेल्प से इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लूँगी और बीज को अलग कर लूँगी।
मैंने सभी आंवलों के छोटे छोटे टुकड़े करके उसके अंदर के बीज को अलग कर दिया है।
इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। यहाँ मसालों में मैंने सूखी लाल मिर्च ली है, दो गांठ लहसुन को जिसका छिलका निकाल दिया है और एक चम्मच सरसों लिया है। इन सभी का हम पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे मिक्सी जार के अंदर।
मैं इसमें एक चौथाई चम्मच हींग डाल दूँगी। हींग अचार के टेस्ट को और बढ़ा देगा। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक डालूँगी। जो पेस्ट बनाकर तैयार किया था उसे भी ऐड कर दूँगी। अब मैं इसमें आधा कप के करीब सरसों का तेल डालूँगी और हाथों की हेल्प से सभी सामग्रियों को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। हम इसे हाथों से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे जिससे सारे मसाले हमारे आंवले के ऊपर कोट हो जाए।
आंवले को मसाले से अच्छी तरह से कोट कर लिया है। अब हम इसे धूप में रख देंगे।
धूप में रखने से मसाले पक भी जाएँगे और हमारा अचार ज़्यादा समय तक सुरक्षित रहेगा। दो दिन धूप में रखने के बाद हम इसे एक एयर टाइट कंटेनर में भर के रख देंगे और हमें जब भी मन करे तो हम इसे खा सकते हैं।